Good evening dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है जो कि BTEUP की सम सेमेस्टर परीक्षाएं जो जून 2022 से होना है उससे जुड़ा हुआ है। तो बच्चों, जो परीक्षा कार्यक्रम जारी हुआ था 28/5/2022 को सम सेमेस्टर का और बैक पेपर या ओनली बैक पेपर का, उसमें कुछ संशोधन किया गया है। तो उसी के संबंध में ये लेटर है। देखिए आज की ही डेट का है, 3/6/2022 BTEUP की तरफ से, और बहुत ही महत्वपूर्ण है और परीक्षा से संबंधित है। इसका जो विषय है सम सेमेस्टर ऑब्लिक वार्षिक परीक्षा ऑब्लिक बैक पेपर परीक्षा ऑब्लिक ओनली बैक पेपर परीक्षा एवं मल्टी पॉइंट क्रेडिट सिस्टम परीक्षा जून 2022 के परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में। तो बच्चों ये लेटर अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें यही लिखा है कि पहले आपकी जो 28/5 को देखिए, ये आपका परीक्षा कार्यक्रम जो था सेमेस्टर सम सेमेस्टर का, वार्षिक का, back paper, only back paper का, ये आपका जारी किया गया था और उसके साथ पत्र जारी किया गया था कि यदि कोई क्लैशिंग हो तो बता दीजिए। तो उसी के संबंध में कुछ क्लैशिंग थी या कमियां रही होंगी, तो जो संशोधन किए गए हैं उनको संशोधन को पूर्ण कर लिया है और संशोधित ऑब्लिक अद्यतन परीक्षा कार्यक्रम वेबसाइट पर उपलब्ध है। तो ये आपके लिए बड़ी महत्वपूर्ण बात है। ये जो लाइन लिखी हुई है कि 28/5/2022 को जो आपका परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया था उसमें कुछ संशोधन पूर्ण कर लिए गए हैं और वो संशोधित ऑब्लिक अद्यतन, अद्यतन जो परीक्षा कार्यक्रम है वो वेबसाइट पर यानी BTEUP की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए गए हैं। तो ये बच्चों महत्वपूर्ण बात है। अब दोनों में बैक पेपर वाला और जो सम सेमेस्टर का है दोनों आपको दिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि अपडेटेड तिथि देखिए ये है, इसको अब, अब संशोधित या अद्यतन कर दिया गया है। एक और इसमें खबर है जो कि फार्मेसी के स्टूडेंट्स के लिए है। इसमें यह लिखा है कि जो प्रथम वर्ष की परीक्षाएं हैं फार्मेसी की छात्रों की, वो नवीन पाठ्यक्रम के अनुसार होंगी। और एक मैंने वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि उसका पेपर का पैटर्न भी किस तरह से आएगा, जो आपका फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया है जो उसने सजेस्ट किया था, तो उसके हिसाब से उनका क्यूपी कोड रहेगा जो फर्स्ट ईयर के छात्रों का 2601 से 2605 तक। और जो पुराने बच्चे हैं बैक पेपर के या ओनली बैक पेपर के या सेकेंड ईयर के, तो उनकी जो परीक्षाएं हैं वो पुराने जो पाठ्यक्रम है या पुराना जो पैटर्न है पेपर का उसके अनुसार संपन्न होंगी। ये देखिए लिखा है ओनली बैक पेपर के छात्र छात्राओं की परीक्षा पुरानी पाठ्यचर्या के अनुसार होंगी। तो इसमें फिर से संशोधित करके अपलोड किया गया है और ये फिर से कहा गया है कि यदि अब भी कोई क्लैशिंग हो, कोई छात्र बताए कि मान लीजिए मेरा एक ही दिन में या एक ही समय में दो पेपर पढ़ रहे हैं, तो उसको भी संशोधित किया जा सकता है। उसकी लास्ट तिथि है 4/6/2022, यानी कि 4 जून 2022 तक। तो बच्चों आपको क्या करना है, अपनी संस्था को इन्फॉर्म करना है कि ये सर हमारा क्लैश कर रहा है, दो पेपर, एक बैक था और एक ये था, एक ही दिन क्लैश कर रहा है। तो संस्थाएं फिर वो बना करके भेजेंगी BTEUP को, फिर वहां से उसको संशोधन कर दिया जाएगा। तो ये आखिरी मौका संशोधन का रहेगा 4 जून 2022।
अब बच्चों आप देखिए, मैं आपको परीक्षा स्कीम या परीक्षा कार्यक्रम दिखा रहा हूं जो आज की डेट में अपडेट हुआ है। तो ये देखिए, proposed examination scheme for back and only back paper June 2022, last updated 3/6/2022। 3/6/2022 का मतलब आज ही की डेट में इसको संशोधित करके BTEUP की वेबसाइट में अपलोड किया गया है। अब बच्चों इतने सारे कोर्स चलते हैं, इतनी सारी ब्रांचेस हैं, इतने सारे ईयर हैं, तो सबका तो चेंज नहीं हुआ होगा, लेकिन हो सकता है जिसमें क्लैशिंग हो रही हो, कुछ उसमें प्रॉब्लम्स रही हो, तो उनका संशोधित किया गया हो। तो अब ये जिम्मेदारी आपकी है कि आप अपना जिस भी ब्रांच या सेमेस्टर में है अपना परीक्षा कार्यक्रम देख लें कि कहीं उसमें कोई चेंज तो नहीं हुआ है। यदि नहीं हुआ है, वही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको अपनी दीवार पर चिपका लीजिए, सही जगह उसको डिस्प्ले कर लीजिए ताकि आपको पता रहे किस दिन आपको कौन सा पेपर होना है। तो ये बैक के पेपर की बात हो गई। इसी तरह से मैं अब आपको दिखाता हूं कि रेगुलर वाला जो है वो अपडेट हुआ है। तो ये बैक पेपर का जिसकी भी बैक हो या ओनली बैक पेपर हो, उसको इस कार्यक्रम को बहुत ही ध्यान से देखना है, अपने विषयों को सर्च करना है। और ये है बच्चों सम सेमेस्टर परीक्षा का कार्यक्रम। देखिए, proposed examination scheme for even semester June 2022, last updated 2/6/2022। तो परीक्षा कार्यक्रम बच्चों पहली बार जब आया था कब आया था? 28/5 को। अब ये 2/6/2022 को जारी किया गया है संशोधित करके। तो बच्चों संशोधन क्या है ये आपको अपनी ब्रांच का, अपने सेमेस्टर का खुद देखना पड़ेगा। यदि संशोधन हुआ है तो ठीक है, नहीं हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बार आत्मसंतुष्टि के लिए उसको चेक जरूर कर लीजिए कि कहीं कोई संशोधन तो नया नहीं हुआ है। तो ये था बच्चों महत्वपूर्ण अपडेट। इसमें रेगुलर जो सम सेमेस्टर के बच्चे थे, बैक पेपर और ओनली बैक पेपर का भी अपडेट या संशोधित हुआ है, तो सभी लोग अपना चेक करके संतुष्ट हो लें कि कहीं कोई क्लैशिंग की या कोई किसी तरह की कोई स्थिति तो नहीं है। यदि पुराना ही है तो कोई दिक्कत नहीं, यदि चेंज हुआ है तो उसको विशेष ध्यान दे करके उसको नोट कर लेना है। तो ये था बच्चों महत्वपूर्ण अपडेट। उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के उपयोगी अपडेट के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर एक नए अपडेट के साथ मिलेंगे। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।